ये हमारी खुशबख्ती है कि आज हम एक उर्दू के मुजाहिद के रूबरू हैं, जो कांग्रेस के सीनियर लीडर भी हैं, साबिक मेंबर पार्लियामेंट भी हैं और तीन ममालिक के आप हिंदुस्तान की तरफ सफ़ीर भी रहे हैं। उर्दू की लड़ाई लड़ी है आपने, उर्दू की रोटी खाई है और उर्दू की खिदमत की है। मेरी मुराद है जनाब मीम अफजल साहब से, जो मैं इनको नौजवानी की उम्र से देखता आ रहा हूँ और हमेशा ये एक मुजाहिद की तरह उर्दू के लिए लड़ते रहे हैं। उर्दू अखबारात से इन्होंने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया और ख़ुद एक अखबार के ये रूह रवां बने, अखबार नौ। और पूरा जो सफ़र इनका रहा है सियासत में आने से पहले, वो उर्दू ही ओढ़ना बिछौना रहा है। अफजल साहब, मैं आपको सलाम करता हूँ, आपके जज्बे को सलाम करता हूँ और मुझे खुशी है कि MANUU के प्लेटफॉर्म पर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, जिससे आपकी भी गहरी वाबस्तगी है, हम लोग वहाँ से हाजिर हुए हैं। ये उर्दू अखबार जो आज हैं, इस पर कई तरह की बातें होती हैं, लेकिन यह है कि इस वक्त दौर एक मुश्किल दौर गुजर रहा है, जिसमें अखबारात भी बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। दो तरह के अखबार हैं। एक तो आपका अखबार था कि आपको अपनी बात, अपने ख़यालात अवाम तक पहुंचाने थे। अब एक कारोबारी अखबार भी निकल रहे हैं, कमर्शियल अखबार भी निकल रहे हैं। ये जो अखबार का सिलसिला चूँकि आपका बहुत गहरा एक आपकी गहरी निगाह है, ये जो दिल्ली में उर्दू अखबार शुरू हुआ, गालिब के ज़माने में शुरू हुआ, वहाँ से जो कुछ यहाँ तक का सफ़र है, उसमें जो चीज़ें आपकी निगाह में हैं, हम चाहते हैं लोगों को बताएं कि ये सफ़र कितना मुश्किल था और आज तक जहाँ तक आप पहुँचे हैं।
देखिए, उर्दू अखबारात का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं ये कहूँगा कि उसने बहुत ही सर्द और गर्म देखे हैं, वो वक्त देखा है उसने।
जी।
उर्दू अखबार निकालना आज भी बहुत मुश्किल काम है। इसके बावजूद कुछ अरसे पहले तक हिंदुस्तान में उर्दू अखबारों की तादाद
जी।
हिंदी के बाद सबसे ज़्यादा हुआ करती थी।
जी। ये तो बड़ी खुशाइंद बात है।
मैं बता दूं कि मैं ऑल इंडिया उर्दू एडिटर्स जो कॉन्फ्रेंस एक सबसे बड़ी और पुरानी तंजीम है उर्दू की, अखबारों की, उसका सदर भी रहा हूँ, अब अभी भी अभी तक हूँ पिछले तीस साल से।
जी। जी जी। हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
ये अलहदा बात है कि अब वो उतनी एक्टिव नहीं है, चूँकि अब उसका रोल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं रह गया है।
नहीं रह गया।
उसको जो हमने इस्टेब्लिश किया, यानी मैं जब उसका सदर बना तो मेरे जहन में एक बात थी जो मैं ज़िंदगी में फ़ेस कर रहा था। जब हमने उर्दू अखबार निकाला तो हमको सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती थी कि उसको चलाएं कैसे।
मतलब माली परेशानी।
माली परेशानी, बिल्कुल सबसे बड़ी माली परेशानी।
जी जी हाँ, वो तो ज़ाहिर है। हाँ वो,
ज़ाहिर है अगर पैसे नहीं हैं तो फिर आपके पास ना काम करने वालों को देने के लिए पैसे हैं, ना राइटर्स के लिए पैसे हैं, ना जो आपके साथ सहाफ़ी काम करते हैं हज़रात उनको सही पैसे।
हाँ तो ज़ाहिर है। जी जी
ख़ुद मैं कई उर्दू अख़बारों में काम किया, बहुत ही मामूली सी तनख्वाह पर मुझे काम करना पड़ता था।
जी। किस उम्र में आपने शुरुआत की थी?
मैं शायद तेईस चौबीस साल का था।
तो बिल्कुल कॉलेज से निकलते ही, मतलब कॉलेज।
जी, कॉलेज नहीं, कॉलेज के ज़माने में लिखना शुरू कर दिया था।
अच्छा हाँ जी।
कॉलेज में भी मैं वो कॉलेज की मैगज़ीन में एक दो मज़ामीन मैंने लिखे उस ज़माने में।
हम्म हम्म।
जब मैं पढ़ ही रहा था तो उन्नीस सौ चौहत्तर में मैं बीएड कर रहा था।
जी।
उसके फ़ौरन बाद जब मैं एमए कर रहा था तो मैंने उर्दू अख़बारों में काम करना शुरू कर दिया था।
मतलब मुलाजमत के लिए, जेब खर्च के लिए या शौक़ के लिए?
जेब खर्च के लिए, अपने जेब जेब खर्च के लिए।
जेब खर्च के लिए, जी जी।
और ज़ाहिर है कि शौक़ तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट था।
हाँ।
मैंने कोई बाकायदा उर्दू सहाफ़त का कोर्स नहीं किया, लेकिन तजर्बे से ही सब सीख करके हुआ। जब उन्नीस सौ तिरासी में मैंने अपना अख़बार निकाला तो मेरा बैंक बैलेंस चार सौ रुपये था।
ये किस अखबार की बात कर रहे हैं आप?
Akhbaar MANUU जी, जिसका मैं मुदीर भी था और मैं उसका एक तरह से मालिक भी था।
जो आप, जिसके आप मुदीर और मालिक मुख्तार। हम्म।
तो चार सौ रुपये से मैंने उर्दू अख़बार शुरू किया, जो एक बहुत ही डिफ़िकल्ट काम था।
<laughs> ये चैलेंज था, ये कोई मजाक तो था नहीं, बहुत संजीदगी।
बिल्कुल चैलेंज था।
और सुना है कि आप ही उसके मुदीर थे, आप ही एडिटर थे, आप ही प्रूफ रीडर थे और आप डिस्ट्रीब्यूटर भी थे।
मैं आप ही चपड़ासी भी थे।
<laughs> नहीं, वो तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये जज्बा जो था, ये उर्दू से मोहब्बत का, और ये था कि ख़ुद एतमादी आपको थी कि मेरा अखबार एक दिन चलेगा।
<laughs> और मैं आपको ये बताऊं, मैंने हाई स्कूल उर्दू मीडियम तक, हाई स्कूल उर्दू मीडियम से किया, लेकिन उसके बाद मेरी जो तालीम कॉलेज की है, graduation, post graduation, BEd, वो सब इंग्लिश मीडियम से था,
जी हाँ हाँ, ये बड़ी बात है। जी हाँ हाँ, लेकिन बुनियाद तो उर्दू की पड़ चुकी थी।
लेकिन बुनियाद जो थी वो उर्दू थी।
जी।
तो जब मैंने जर्नलिज़्म में आने का फ़ैसला किया तो मैं अंग्रेज़ी में भी जा सकता था, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं, मुझे उर्दू में काम करना है, चूँकि उर्दू हमारी ज़बान है और उसके फ़रोग़ के लिए भी काम करना है और उसी को अपना ओढ़ना बिछोना बनाना है।
हम्म हम्म।
ये मैंने तय किया था।
एक चीज़, जब आपने ये फ़ैसला कर लिया तो आपके जो अज़ीज़ थे, जो करीबी लोग थे, मुझे नहीं मालूम उस वक्त आप शादीशुदा थे कि नहीं थे, उनका क्या रद्द अमल थे? वो आपको क्या मशवरा दे रहे थे कि तुम गलत कर रहे हो, ठीक कर रहे हो?
असल में मेरे जो करीबी लोग थे घर के, उनमें कोई तालीम याफ्ता नहीं था, तो उन्हें पता ही नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ।
जी। अच्छा अच्छा, क्या करने जा रहे हैं?
जो कुछ मैं करता था खुद ही करता था।
जी जी।
मैं आठवीं क्लास से लेकर के बीए फाइनल ईयर तक एक प्लास्टिक मोल्डिंग फैक्ट्री में रात को छः बजे से लेकर शाम को रात के बारह बजे तक प्लास्टिक मोल्डिंग का काम किया करता था।
हम्म।
और उससे जो <clears throat> जो उससे आ, पैसे आते थे उसको मैं पढ़ाई पर ख़र्च करता था।
यानी सही मानों में जो सेल्फ मेड इंसान है, मैं उससे रूबरू हूँ। वाह।
और ये काम मैंने बीए फाइनल ईयर तक जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तो बहुत लोग नहीं जानते थे कि मैं अच्छे कपड़े भी पहन कर आता हूँ, लेकिन मैं शाम को रोज़ाना एक मज़दूर बन जाता हूँ। तो वो काम भी मैंने किया।
वाह वाह।
तो इसलिए एक उर्दू के साथ एक लगन थी, एक जज्बा था। दूसरे मैं जो स्कूल, जिस स्कूल में पढ़ा हूँ, वो स्कूल दिल्ली का आज भी सबसे पुराना, साढ़े तीन सौ साल पुराना स्कूल है, एंग्लो अरबिक तारीख़ी स्कूल है, जो किसी ज़माने एंग्लो अरबिक कॉलेज कहलाता था, आज वो एंग्लो अरबिक स्कूल है।
जी, तारीख़ी स्कूल है, तारीख़ी स्कूल है। जी जी।
उसी के साथ दिल्ली कॉलेज था, अब वो डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन कॉलेज हो गया है।
उस वक्त आपकी क्लास में, आपके हलके में, उस में कई लोग बड़े जीनियस थे। दो तीन के नाम अगर आप लेना चाहें तो मुझे अच्छा लगेगा।
देखिए, उनमें सबसे जो हमारे दोस्तों में करीबी और क्लासमेट रहे हैं, उनमें शाहिद सिद्दीकी साहब हैं, जो पार्लियामेंट के मेंबर।
हाँ। जी।
उस स्कूल से पढ़ने वाले और दिल्ली कॉलेज से पढ़ने वाले दो ही लोग पार्लियामेंट में पहुँचे हैं आज तक, एक मैं और एक शाहिद सिद्दीकी साहब।
जी, एक आप, एक शायद
और हम दोनों एक ही क्लास में पढ़ते थे, क्लासमेट भी थे, कॉलेजमेट तो थे ही थे।
जी। जी जी जी।
और उसके अलावा हमारे और दोस्तों में डॉक्टर रियाज़ अहमद साहब हैं, जो आज दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं।
जी जी।
डॉक्टर अब्दुल नाथवे हैं, जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, हेड ऑफ the department रहे हैं इंटरनेशनल स्टडीज़ के।
हम्म। हम्म।
और
जी, कुरैशी साहब भी शायद उसमें थे जो इलेक्शन कमीशन।
कुरैशी साहब जो थे इलेक्शन कमीशन के, जो आज पहले चेयरमैन रहे हैं और अब इलेक्शन कमीशन के रिटायर्ड हैं, लेकिन बहुत आप देखते होंगे टेलीविज़न, वो हमारे सीनियर थे, वो भी उसी स्कूल से पढ़े हैं।
जी जी। जी जी। हाँ, नाम आ जी जी। तो इस तरह के माहौल से जिसमें कि सिर्फ ये नहीं कि गरीब गुरबा बच्चे पढ़ते हों, वो ज़हीन बच्चे भी थे, तो उनमें जिसमें एक आप भी थे।
जी जी। और नहीं, इत्तेफाक से ये तमाम लोग, आ, मैं ये कहूँगा कि इनकी सब सब लोग बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से, बहुत ही गुर्बत के बैकग्राउंड से आए हैं।
यहाँ से सफ़र से जी जी। हाँ हाँ। हाँ, वो दौर भी था सैंतालीस के फ़ौरन बाद का।
वो दौर भी ऐसा ही था तो उसमें तो इसलिए उर्दू अखबार निकाला मैंने, और उर्दू सहाफ़त की जो तरगीब मुझे सही मानों में दी वो शाहिद सिद्दीकी साहब ने दी।
जी जी। अच्छा।
इसका मुझे हमेशा एतराफ़ करना चाहिए और मैं करता भी हूँ।
जी जी। हम्म हम्म।
और बाद में जब हमने अखबार निकाला तो ज़ाहिर है कि उनका भी एक बड़ा अखबार था नई दुनिया, और उसके बाद नई दुनिया।
जी जी। जिसके साथ आपने काम किया कुछ दिन।
जी जी। और हम दोनों ने एक एक दोस्ती भी निभाई और कंपटीशन भी किया।
जी जी जी।
तो मेरा अखबार दूसरे नंबर पर मुल्क में सेकंड लार्जेस्ट उर्दू वीकली बन गया था।
हाँ। जी जी जी। हाँ, बहुत बड़ा जी जी।
तो काफ़ी मैंने उसके ज़रिए से जो अपने ख़यालात हैं, जो अपनी सोच है, उसको लोगों के सामने लाने का। और ज़ाहिर है कि उर्दू की लड़ाई के लिए तो हम हमेशा रहे, जो कारवान उर्दू, एक बहुत बड़ा रामलाल जी और अपने मलिक ज़ादा मंजूर साहब और तमाम शायर और अदीब थे, उसमें मैं बहुत पेश पेश रहा हूँ।
हम्म। जी। जी जी कारवान पेश पेश है। जी जी जी।
उसके लिए भी हमने बड़ा काम किया। लेकिन जो उर्दू अखबारों की आप बात कर रहे हैं, अब उर्दू अखबार उस फेज़ से निकल आए हैं।
हम्म।
वो किताबत का फेज़ तो ख़त्म हो गया, अब तो नई टेक्नोलॉजी आ गई।
जी हाँ नहीं है।
यानी उर्दू अखबार में, मेरे ही अखबार में डबल कलर में चार पेज छपते थे, और इसी तरह से नई दुनिया के अंदर भी चार ही पेज छपते थे।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ। हाँ।
आहिस्ता आहिस्ता कभी कोई स्पेशल इशू निकालते थे तो चार रंग का निकालते थे।
जी हाँ।
तो चार रंग का अखबार निकालना हमारा ख्वाब था
ज़ाहिर है उस ज़माने में तो बिल्कुल था।
उस ज़माने में, चूँकि हम लोगों को कोई इश्तहारात नहीं मिलते थे। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी जो मैंने फेस की।
जी जी जी। तो आपने भी काफ़ी पापड़ बेले होंगे इश्तहार के लिए?
बिल्कुल पापड़ नहीं बेले, बस आप समझिए पता नहीं क्या क्या बेला, इसलिए कि इश्तहारात मिलते नहीं थे।
जी जी जी। हाँ।
लेकिन ऐसे भी लोग मैंने देखे कि मैं एक बार सिंगापुर गया तो वहाँ के जो, मैं ट्रेन से गया था, आ, किसी दूसरे मुल्क से सिंगापुर पहुँचा तो वहाँ पर एक चाय खाना था। जब मैं चाय खाने में गया तो उस चाय के मालिक, चाय खाने के मालिक जो थे वो आज़मगढ़ के थे।
अच्छा।
उन्होंने मुझसे पूछा कि आप कौन हैं?
पहचान लिया आपको?
मैंने कहा मेरा नाम मीम अफजल है। या तो वो पहचानने लगे, बोले मैं तो अखबार नौ का बड़ा ज़बरदस्त मद्दा हूँ।
अच्छा मद्दा हूँ। <laughs>
तो मैंने कहा अखबार नौ यहाँ कैसे कर लें, हमारा हमें तो अब बाकायदगी से आप ही के दफ्तर से आता है, मैं मेंबर हूँ आपका।
हाँ। वाह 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 वाह।
तो मुझे बड़ी खुशी हुई।
हाँ ज़ाहिर है बहुत।
उसके बाद मैं मलेशिया गया। मलेशिया में हमारे एक पुराने मेंबर पार्लियामेंट थे जो मेरे दोस्त थे, ए यू आज़मी साहब, उनके वालिद बुज़ुर्गवार मलेशिया में रहते थे।
जी जी। हम्म हम्म।
तो उनके पाम के बहुत बड़े बड़े फार्म्स थे।
बागात थे जी जी।
हाँ, तो उन्होंने वहीं पर अपना एक मकान घर बना रखा था। तो मुझे उन्होंने खाने पर बुलाया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने देखा कि अखबार नौ की बहुत सारी कॉपियाँ वहाँ रखी।
तो अखबार।
तो उन्होंने बताया कि मैं परमानेंटली आपका अखबार पढ़ता हूँ, हमेशा से ही पढ़ता हूँ।
जी जी जी। जी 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 जी।
तो मैं बड़े खुशी, ऐसे भी लोग होते हैं।
ये जो लड़के आजकल जर्नलिज्म की तरफ आ रहे हैं उर्दू में ख़ास तौर से बग़ैर कोर्स किए बग़ैर ट्रेनिंग लिए हुए कि साहब हमें उर्दू जर्नलिज्म में आना है और आपके पास भी आते होंगे आपने कईयों की जो है को दुरुस्त किया होगा और उनकी इस्लाह की होगी। ये जो ज़बान का मामला है दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है इसके लिए आप इतने सीनियर सहाफ़ी होते आप क्या कर पाए हैं?
इसके लिए यकीनन हम लोग कुछ नहीं कर पाए, चूँकि जो नया मॉडर्न सिस्टम ऑफ Education आ गया है उसमें उर्दू की गुंजाइश दिन ब दिन कम से कम होती जा रही है।
जी।
तो उर्दू एज ए सब्जेक्ट अब दिल्ली के कई कॉलेजों में और स्कूलों के अंदर है, लेकिन ए, मैं ये देख रहा हूँ कि लबो लहजा और ख़ास तौर पर तलफ़्फ़ुज़ पर कोई ज़ोर नहीं है।
जी जी जी। ये बड़े अफसोस का मकाम है। उर्दू तहज़ीब
अफसोस ही है और बहुत ही बहुत ही, यानी उर्दू अख़बारों में कभी किताबत की कोई गलती आती थी तो लोग टेलीफोन करके कहा करते थे कि आपके तीसरे सफ़े के ऊपर फ़लाने मजमून के अंदर इस लाइन के अंदर ये गलती है।
हम्म हम्म, हाँ।
और आज जो बड़े बड़े अखबार निकल रहे हैं, उर्दू के बड़े अखबार, दिल्ली की बात कर रहा हूँ मैं, बाहर की भी बात कर, उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जो उर्दू अखबार मेरी नज़र से गुज़रते हैं, तो उसमें किताबत की और प्रोनाउंसिएशन को लेकर के जो गलतियाँ होती हैं वो बहुत ही अफसोसनाक हैं।
जी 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 बड़े अखबार। जी जी।
उस पर कोई तवज्जो जो दी जाती है वो बुनियादी तालीम के वक्त में दी जाती है, बच्चे का तलफ़्फ़ुज़ उसी वक्त दुरुस्त होता है।
जी जी जी। हाँ बेहतर बेशक बेशक।
तो अब वो माहौल ही नहीं है। अब जैसे आपकी यूनिवर्सिटी बाकायदा कोई भी क्लास हो उसमें कम से कम एक सब्जेक्ट के तौर पर उर्दू को पढ़ाती है, कंपलसरी है, और वहाँ का जो तलफ़्फ़ुज़ है उसमें तलफ़्फ़ुज़ पर ध्यान दिया दिया जाना चाहिए।
कंपलसरी है। ज़ोर दिया जाता है काफ़ी काफ़ी ज़ोर जी जी।
उसमें एक और एक पेंच आ जाता है।
जी।
जैसे बिहार के स्कूलों के अंदर जो तलफ़्फ़ुज़ का मामला है वो कुछ चीज़ों के आ, का को की बोलते हैं, की को का बोलते हैं, मुज़क्कर मुअन्नस की गलतियाँ हैं।
अलग है मामला। जी हाँ मुज़क्कर मुअन्नस की गलतियाँ भी हैं।
उसी तरह हैदराबाद का जो अपना लबो लहजा है वो वो उसके अंदर नज़र आएगा।
दखनी ले जाए जी जी हाँ वो अलग चा हाँ रंग अलग रंग है।
अगर वही आदमी दिल्ली में आकर वही ज़बान बोलेगा या उसमें काम करेगा तो उनको ये परेशानी होती है, उनको समझने में भी होती है।
हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल होगी।
तो खैर, लेकिन मैं एक बात मानता हूँ कि ज़बान का डेवलपमेंट हर दौर में होता है और उसमें कुछ ना कुछ मामूली सी तब्दीलियाँ भी होती हैं, तो इसको मैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं मानता हूँ।
जी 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 जी। हम्म हम्म।
लेकिन जो बहुत बुनियादी चीज़ें हैं उनकी तरफ, जैसे आपने सुना होगा आजकल रेडियो पर, टेलीविज़न चैनल्स पर, ख़बरों में लीडर्स, यहाँ तक कि उर्दू जानने वाले मुखालफत को खिलाफत कहते हैं।
जी जी। हाँ सर तकलीफ़ होती है बहुत तकलीफ़ होती है।
तो अब जब उनको कहते हैं कि ये मुखालफत है, खिलाफत नहीं है, तो उन्होंने कहा भाई खिलाफ के जमा तो खिलाफत ही होगी।
<laughs>
अब उनको बताइए खिलाफत क्या चीज़ है, तो बड़े हैरान हो जाते हैं।
जी जी। हाँ हाँ। नहीं इस तरह की बहुत गलती है।
तो ये इस तरह की चीज़ें तो आ रही हैं, तो ये हो रहा है। दूसरी बात ये है कि जो ट्रेनिंग की आपने बात कही,
जी।
मैं आपको ऐसे सहाफ़ियों के नाम बता दूँ जिनको मैं ख़ुद भी ज़ाहिर है कोई ट्रेनिंग करके नहीं आया था, लेकिन जज्बा था, काम किया।
हम्म। जज्बा था ज़हानत थी दोनों चीज़ें थी जी।
ख़ुद मेरे कई ऐसे मेरे साथ काम करने वाले सुहेल अंजुम साहब हैं, आज कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं और वो यूपी से आए थे, तो उनका जो तलफ़्फ़ुज़ था, उनका जो लहजा था और जो उनका
जी जी यकीनन।
कहना चाहिए इमला थी, बहुत दुरुस्त थी। और उनके पास एक व्यू भी था, आदमी का एक कहना चाहिए कि वो एक दायरे में देख सकता है।
हम्म हम्म। जी जी।
तो सियासत में अगर आपको जर्नलिज्म करना है तो आपको सियासत की तमीज़ तो होनी ही चाहिए।
जी जी। बिल्कुल होनी चाहिए।
तो इस तरह भी आए मासूम मुरादाबादी साहब, माशाअल्लाह बड़ा नाम उन्होंने पैदा किया।
जी, बहुत मेहनत की, बड़ा मेहनत बहुत की उन्होंने। जी
तो वो मेरे अखबार में पहले काम करते थे, उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ़ अखबार फिर अपना अखबार निकाला।
जी जी।
तो ऐसे काफ़ी लोग, मतलब कितने नाम मैं लूँ जिन्होंने हमारे अखबार से ट्रेनिंग ली।
अपना निकाल लिया जी। हाँ जी जी।
खुद हमने भी नई दुनिया से ट्रेनिंग ली, थोड़ी जो हमारी जो ग्रूमिंग हुई है वो शुरू के दिनों में उन्हीं से हुई।
जी हाँ जी हाँ जी, सिलसिला जी है।
तो इस तरह से लोग निकलते आए और उस इदारे से भी निकले, शमा के इदारे से भी लोग निकले।
हम्म हम्म। हाँ, काफ़ी निकले।
हाँ, लेकिन एक बात पर मैंने बहुत ध्यान दिया, वो मैं ख़ास तौर पे कहना चाहता हूँ।
जी।
आज वो लोग प्रॉब्लम फेस नहीं करते हैं। पहले उर्दू के अखबारात सहाफ़ियों को क्लर्क की तरह काम करवाया करते थे,
अच्छा।
नाम नहीं छापते थे उनका।
हम्म हम्म हम्म।
ये वो दिल्ली के उर्दू अखबारों की बहुत बड़ी कमी थी। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, उसमें ज़्यादातर अखबारात जो थे बल्कि हक तलफ़ी करते थे।
जी जी, ज़रूरत भी नहीं है। हाँ हाँ। हक तलफ़ी करते, ये तो बहुत जी।
वो किसी सहाफ़ी को सहाफ़ी नहीं बनने देते थे, हर सहाफ़ी को क्लर्क बना देते थे कि दफ्तर में आइए, काम कीजिए, पैसे लीजिए, चले जाइए।
हाँ।
लेकिन किसी ने कोई अच्छी रिपोर्ट बनाई है, किसी ने कोई अच्छा मजमून लिखा, उसका दिल चाहता है लोग उसे जानें, उसके नाम से वो जाए।
जी जी जी। खबर चाहे जी जी।
तो मैंने इसको दिल पे रख लिया था, क्योंकि मेरे साथ भी यह हक तलफ़ी मुझे महसूस हुई कई बार।
अच्छा अच्छा। जी हाँ, ज़ाहिर है वो।
तो उसके बाद मैंने ये किया, जब मैंने अपना अखबार निकाला तो अगर कोई आदमी मुझे किसी छोटे से गांव या किसी छोटे से कस्बे से भी ख़त लिखता था और कोई सियासी तौर पर वो कोई बात मुझसे कहता था, तो मैं उसको ख़त लिख के कहता था कि तुम हमारे अखबार के नुमाइंदे बन जाओ
खबर भेजता था हाँ। जी, और वो तो खुशी की इंतहा नहीं होती है।
और मुझे वहाँ की रिपोर्ट दिया करो। तो वो रिपोर्ट भेजता था, उसको दुरुस्त करके हम छापा करते थे, उसका नाम छपता था। जो मेरे यहाँ इदारे में काम करने वाले थे उनका मेरा बिल्कुल सीधा कहना ये था कि आपको जो मजमून आपका पसंद आए, जो रिपोर्ट पर आप अपना नाम देना चाहें, आपको आज़ादी है, आप चाहें तो उसे दे सकते हैं।
ज़ाहिर है। जी जी जी।
एक मजमून पे या एक रिपोर्ट पे आपका हर हफ्ते नाम जा सकता है।
वाह वाह वाह।
इससे ग्रूमिंग हुई। क्योंकि मैं आपको एक बहुत अहम बात बताता हूँ, एक बहुत शानदार सहाफ़ी थे, मैं उनके बारे में एक जुमला बोलता हूँ कि आप उन्हें एक हर्फ दे दीजिए, हर्फ, और कहिए किताब लिख दीजिए, वो उस पर पूरी किताब लिख देंगे।
जी जी। हम्म। जी जी। वाह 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 वाह।
और आप एक किताब दे दीजिए
हाँ, उसको एक <laughs>
और उनको कहिए कि इसको एक सेंटेंस में, एक जुमले में इसको बयान कर दें, तो वो कर दिया करते थे।
बयान कर दो।
वो अंग्रेज़ी का बेहतरीन ट्रांसलेटर थे। हिंदी और अंग्रेज़ी पर, हिंदी, उर्दू, अंग्रेज़ी तीनों पर उनको कमांड थी।
वो जी जी।
और वो बहुत ही कम तनख्वाह पर काम करते थे, इसलिए कि उन्हें कोई जानता नहीं था।
हम्म हम्म।
इसके मुकाबले में ब्लिट्स के अंदर ख्वाजा अब्बास साहब एक कॉलम लिखते थे बैक पेज पे, वो आधे सफ़े में आता होगा या कभी कभी पूरे में आ जाता था।
अरे क्या बात।
उनको करंजिया साहब एक कॉलम लिखने के चार सौ रुपये दिया करते थे उस ज़माने में।
उस ज़माने में। हाँ।
और जिन साहब की मैं बात कर रहा हूँ वो चार सौ रुपये महीने पे काम किया करते थे।
हम्म। बताइए कितनी हक तल्फी। <laughs> हम्म।
तो ये सिर्फ फ़र्क सिर्फ इतना था कि वो भी बहुत अच्छे राइटर थे और ख्वाजा अहमद अब्बास भी बहुत अच्छे राइटर थे, लेकिन ख्वाजा अहमद अब्बास को चार सौ रुपये इसलिए मिलते थे कि उनका नाम बड़ा था, और जिन साहब की मैं जिक्र कर रहा हूँ उनको पैसे इसलिए नहीं मिलते थे कि उन्हें कोई जानता नहीं था।
जी जी। जी। ये फ़र्क तो बहुत बड़ा है।
तो ये इसको मैंने, तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैंने दिल्ली के अंदर इस रिवायत को तोड़ा और नए नए लोगों को काम करने के लिए।
हम्म।
अब एक तो हम पैसे कम देते थे, ये बात तो बिल्कुल तय है, आज भी कम मिलते हैं उर्दू अखबार में।
जी जी। आज भी कम मिलते हैं उर्दू अखबार में जी हाँ।
एक तो आप कम दें तो कम से कम उसके जहन की तसल्ली हो जाए, उसके दिल की तसल्ली हो जाए, उसको ये लगे कि उसने कुछ काम किया। अच्छा, इससे जिला मिलती है काम को।
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा।
अगर आपका नाम छपता है, चार लोग आपसे जिक्र करते हैं उसका, तो आदमी को और जोश मिलता है, फिर वो और अच्छा काम करने की कोशिश करता है।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा एक सवाल आपसे और। दो सिम से लोग उर्दू अखबारों में आते हैं। एक तो मदारिस से फ़ारिग और दूसरे यूनिवर्सिटियों से।
जी
ये फ़र्क आपने बहुत नुमाया तौर पर महसूस किया होगा। उसके मुतालिक मुख्तसरन आप क्या
देखिए, मुख्तसरन आज मैं ये समझता हूँ अगर उर्दू सही मानों में ज़िंदा है वो यूनिवर्सिटीज़ की वजह से नहीं है, उर्दू मदारिस की वजह से आज ज़िंदा है।
जी। वाह।
स्कूलों के अंदर अभी कर्नाटक चले जाइए, महाराष्ट्र चले जाइए, आपको उर्दू मीडियम स्कूल मिलेंगे, वहाँ पढ़ाया जा रहा है।
जी हाँ खूब हैं कसरत से हैं।
उसके बरक्स उत्तर प्रदेश जो उर्दू की आमाजगाह थी, जहाँ पे उर्दू पली बड़ी और बड़ी हुई, आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी उर्दू मीडियम स्कूल नहीं है, not even a single.
जी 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 हाँ। नहीं है। नहीं है सर। बड़े बड़े पॉकेट्स जबकि मौजूद हैं उर्दू के।
और जबकि वहाँ बड़ी बड़ी पॉकेट्स, आपको बड़ी मुश्किल से उर्दू जानने वाले बच्चे मिलेंगे वहाँ। दूसरी जो आपने बात पूछी कि मदारिस में और इसके अंदर, तो मैं ये समझता हूँ कि मदारिस में इस लिहाज से बेहतरी है कि वो दीन तो पढ़ रहे हैं, लेकिन सब मदारिस के अंदर अब कम से कम पूरे आप चले जाइए यूपी बिहार के अंदर, मॉडर्न Education साथ साथ हो रही है,
हाँ। दीन पढ़ रहा जी। हाँ ये तब्दीली आई है।
ये तब्दीली है। और मदारिस के अंदर जो आज भी तलफ़्फ़ुज़ है, ये सब चीज़ों का बड़ा ख्याल रखा जाता है, तो वहाँ के बच्चे निस्बतन उर्दू के मामले में ज़्यादा मजबूत होते हैं।
बहुत।
इसके मुकाबले में अगर आप यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाकर देखेंगे, दूसरी जगहों पर जाकर देखेंगे, यूनिवर्सिटी में तो खैर बच्चा पढ़ने के बाद पहुंचता है, स्कूलों के अंदर जो उर्दू का मेयार है वो उतना बुलंद नहीं है जितना मदारिस में है।
जी जी। यकीनन।
मैं ये समझता हूँ कि मेहनत के साथ साथ जो आपका एक नज़रिया होता है वो भी प्रिवेल करता है।
जी जी।
दूसरी बात ये, आपने गोल क्या बनाया। मेरा ज़िंदगी में कभी ये गोल नहीं रहा कि मैं ये बनूंगा।
मैं कहता था काम जो आपके पास है उसको ईमानदारी के साथ करो,
जी जी। हाँ हाँ।
गोल अपने आप तय होता चला जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ख़ास तौर पे जो हमारा बैकग्राउंड था, जहाँ हमारे पास कोई गाइडेंस नहीं थी, हमें ये तक बताने वाला कोई नहीं था कि जब हम कॉलेज में गए तो मैंने कहा कि मैं क्या सब्जेक्ट लूँ, तो मेरे घर में कोई आदमी ये बताने वाला नहीं था कि मैं सब्जेक्ट क्या होता है और उसको कैसे बयान करूँ कि मैं कौन सा सब्जेक्ट लूँ।
हाँ।
तो मैंने अपने एक सीनियर साथी से पूछा कि मैं कॉलेज में आया हूँ तो मैं क्या लूँ? उसने कहा देखो एक तो पास कोर्स होता है, एक ऑनर्स होता है, तो तुम ऐसा करो पास कोर्स ले लो। तो मैंने कहा कि तुम्हारे पास क्या सब्जेक्ट है?
हम्म हम्म।
तो उसने कहा मेरे पास ऑनर्स है।
अच्छा।
तो मैंने कहा कि मैं ऑनर्स क्यों नहीं ले सकता?
हम्म हम्म।
कहने लगा तुम्हारे बस की बात नहीं है। तो मैंने कहा नहीं मैं तो ऑनर्स ही लूँगा। तो मैंने ऑनर्स लिया और पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में बीए भी किया और एमए भी किया और वो यहाँ तक ले।
अच्छा इस तरह। <laughs> जी जी। और वो आपको यहाँ तक लेकर आए कि आप मेंबर पार्लियामेंट बने।
जी
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बेहतरीन गुफ्तगू थी उर्दू अखबारात के हवाले से और आपसे हमारे बच्चे वाकिफ़ भी होंगे इंशाअल्लाह इस गुफ्तगू के बाद। और मैं MANUU की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बहुत कीमती वक्त हमें दिया।
बहुत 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 शुक्रिया।